हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग क्लास टेन का जो बोर्ड एग्ज़ाम होने वाला है उसका English का sample paper के बारे में डिस्कशन करेंगे दोस्त। पिछले दो वीडियो में हम लोग साइंस का और मैथमेटिक्स का क्वेश्चन देखे। क्वेश्चन बहुत ही अच्छा आया हुआ है दोस्त, और पिछले जो एग्ज़ाम्स हुए हैं या यूँ बोलें कि कोविड नाइन्टीन के बाद जो पैटर्न बन रहा है दोस्त, बिल्कुल अलग टाइप का बन रहा है। पहले इस तरह क्वेश्चन नहीं था, बट अब इस तरह क्वेश्चन आ रहा है। आप दोनों वीडियो देखे होंगे तो आपको समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन का पैटर्न किस तरह से बदल रहा है। अभी क्या हो रहा है कि बीस बीस क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं। जो उसका marking scheme है ना, बहुत अलग टाइप से आ रहा है। दो नंबर का क्वेश्चन, तीन नंबर का क्वेश्चन, case based question आजकल ज़्यादा आ रहा है। मतलब Cbse ये चेक करना चाहती है कि बच्चों में एनालिटिकल स्किल्स कितना है। आपको पता होगा कि अभी जो नई शिक्षा नीति जो आ रही है उससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस लगता है, है कि नहीं बताना बहुत कठिन है, बट मुझे ऐसा लगता है दोस्त कि ये इन्फ्लुएंस्ड है नई शिक्षा नीति को लेकर, क्योंकि इसमें केस बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, एनालिटिकल क्वेश्चंस आ रहे हैं, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। इसका पर्पस क्या है? यही बात तो आपको यूट्यूब के बहुत सारे मीडियम्स पे, प्लेटफॉर्म्स पे, न्यूज़ चैनल्स पे, पेपर्स में आए हुए थे कि ये हमारा जो नई शिक्षा नीति है थ्री प्लस टू प्लस टू या फिर पता नहीं कैसे प्लस टू प्लस टू करके बनाया हुआ है। इसका मतलब क्या है? मतलब यही निकलता है दोस्त कि अब जो क्वेश्चन का पैटर्न आ रहा है हमारा हर सब्जेक्ट का, वो थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल बेस्ड ज़्यादा आ रहा है। तो हम सभी बच्चों को यह समझना पड़ेगा कि क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट किया जाए। क्वेश्चन को जब तक ढंग से अटेम्प्ट नहीं करेंगे दोस्त, अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो अच्छा अगर स्कोर करना है तो क्वेश्चन को ध्यान से अटेम्प्ट करना पड़ेगा। English का भी क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्त। हम अभी आपको स्क्रीन पे लिए चलते हैं, वहां पर आपको एक एक करके हम सारा एक्सप्लेन कर देंगे क्वेश्चन कैसे आया है। इसमें आपको दोस्त राइटिंग स्किल्स को बहुत इंप्रूव करना पड़ेगा, स्कीमिंग स्किल्स को बहुत इंप्रूव करना पड़ेगा। जैसे पैसेज आ रहा है, पैसेज जनरली जो आता है दोस्त तीन सौ चार सौ शब्द का आता है। एक पैसेज होगा, दूसरा तीन सौ चार सौ शब्द का होगा। अब इस बार कुछ शब्दों की संख्या बढ़ भी सकती है, कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि अभी Cbse आपके स्किल सेट को चेक कर रही है। तो उस तरह क्वेश्चन आएगा तो आपको उसको स्कीम करना पड़ेगा, पढ़ के समझना पड़ेगा फटाफट और उसको यूज करना पड़ेगा। नहीं तो क्या होगा, हम लोग क्वेश्चंस को ढूंढते रह जाएंगे। कैसे सॉल्व करते हैं हम लोग, कैसे सॉल्व किए हैं पिछले क्लासों में, क्लास एट में, सेवन में, नाइन में कैसे करते थे। पहले क्वेश्चन पढ़ लिया, पैसेज को, पैराग्राफ को पढ़ रहे हैं और उसमें से अंडरलाइन करें, अरे भैया इस क्वेश्चन का लाइन यहाँ पर मिल रहा है, चलो शब्द मिल गया तो आगे का दो लाइन पीछे का दो लाइन उतार दिए। दोस्त इससे नंबर कहाँ मिलता है? कट पट के नंबर आता है। दो नंबर का क्वेश्चन होगा, एक नंबर डेढ़ नंबर मिलेगा, आधा नंबर एक नंबर कट गया। अगर आधा नंबर भी कट गया तो ये पच्चीस परसेंट मार्क्स चला गया। अगर दो नंबर का क्वेश्चन है, आधा नंबर कट रहा है, मतलब कितना हो गया, पच्चीस परसेंट कट गया आपका नंबर। अगर एक नंबर मिला मतलब फिफ्टी परसेंट नंबर आपका कट गया। ऐसा क्यों हो रहा है? यानी अस्सी में फिफ्टी कट गया मतलब चालीस नंबर ही आएगा ना आपको। तो कुछ अलग ढंग से सोचिए और इस तरह से बनाना है कि मेरा एक भी नंबर न कटे, अच्छा स्कोर हम लोग कर पाए। क्लियर है? चाहे वो कोई भी सेक्शन हो, चाहे वो एडिटिंग हो, ओमिशन हो, लेटर टू एडिटर हो, चाहे कोई स्टोरी बिल्डिंग हो, चाहे कोई पोएम का क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेश्चन हो। अभी हम आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं, एक एक करके हम आपको बताते हैं क्वेश्चन को कैसे देखना है। दोस्त ढंग से तैयारी कीजिए, बहुत अच्छा स्कोर होगा, कमाल का स्कोर होगा दोस्त। ठीक है, चलिए हम लोग अभी स्क्रीन पे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, अब हम लोग स्क्रीन पे आ गए हैं। यहाँ देखेंगे हम लोग अपना sample paper को। इसमें हम लोग का तीन सेक्शन आया हुआ है। रीडिंग सेक्शन है, ग्रामर सेक्शन है, राइटिंग एंड लिटरेचर सेक्शन है दोस्त। सारे क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करने हैं, तीन घंटे का समय है, अस्सी नंबर का क्वेश्चन है। सबसे पहला जो रीडिंग स्किल्स है, इसमें आपको दो पैसेज आया हुआ है, दस दस नंबर का दो पैसेज है। इसमें आप देख रहे होंगे टोटल ये बीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्त। ये रीडिंग स्किल्स है। इसमें बोर्ड आपके रीडिंग कैपेबिलिटीज़ को चेक करना चाहती है। ये जो पैसेज है हमारा तकरीबन साढ़े चार सौ शब्द का है। आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि यहाँ पर 444 वर्ड्स का ये पैसेज है और इस पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं। जैसा कि हम आपको बताए हैं कि इसमें 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, तो यहाँ पर जो सारा क्वेश्चंस है ना, एक एक नंबर करके दिया हुआ है। यहाँ पर आप देखिए सारे जो क्वेश्चंस हैं ऑप्शन बेस्ड हैं, एमसीक्यूज़ के फॉर्म में हैं, एक एक नंबर का क्वेश्चन है दोस्त। ठीक है, यहाँ पर एक एक नंबर का क्वेश्चन है। इस पैसेज पे बेस्ड जो हम लोग अभी देखे, इस पे बेस्ड क्वेश्चन है, सारा एमसीक्यू बेस्ड है और हर पैरा के लिए अलग-अलग क्वेश्चन बनाया हुआ है। आप यहाँ ध्यान देखिए, पैरा वन से ये क्वेश्चन लिया गया है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक ही पैरा पढ़कर छोड़ देंगे, हर पैरा पे क्वेश्चन है दोस्त। ठीक है, तो आपको हर पैरा पे अच्छा पकड़ बनाना है, ध्यान से देखना है ताकि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। देखिए पैरा वन से रिलेटेड है, ये पैरा टू का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो फाइव है, पैरा टू क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, देखिए पैरा टू आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर जो सेवन है पैरा थ्री है, पैरा थ्री से दो क्वेश्चन है यहाँ पे आप देख रहे होंगे।
ये हमारा पहला पैराग्राफ का दसों क्वेश्चंस हो गए। सेकेंड पैसेज है दोस्त हमारा ये। सेकेंड पैसेज जो पैसेज है ये आप देखेंगे इसमें 234 वर्ड्स हैं, 234 वर्ड्स हैं। इसमें भी जो क्वेश्चंस हैं हमारे पास वो सब एक एक नंबर करके आया हुआ है। इसमें आपका थोड़ा वर्ड पे कमांड अच्छा होना चाहिए दोस्त। थोड़ा अभी आपके पास वक्त है, एग्ज़ाम आपका फेब्रुवरी में होने वाला है, आप थोड़ा अपना वर्ड स्टॉक को बढ़ाएं, क्योंकि जो पैसेज में कुछ वर्ड्स जो हैं वो बहुत ही टिपिकल टाइप का वर्ड दिया रहता है, वो उस वर्ड का पैसेज में जो यूज हुआ है उसके हिसाब से आपसे अर्थ जानना चाहता है बोर्ड आपसे, आप उसको एक्सप्लेन करने लायक हैं कि नहीं। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। और आप जैसे वर्ड्स का, जैसे हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर अरोमा का यूज़ कुकिंग में होता है, तो पेंटिंग में किसका यूज़ होगा, ठीक है। तो ये आपको इस तरह का जो हम लोग अक्सर कॉम्पिटिटिव टाइप के क्वेश्चंस में हम लोग देखते हैं कि जैसे कलम का यूज़ करते हैं लिखने के लिए, तो तलवार का यूज़ किसके लिए करेंगे, तो लड़ने के लिए। तो इस तरह का जो रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन जो होता है ना, थोड़ा सा उसके लिए भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। सारा क्वेश्चन जो है दोस्त वो एक एक नंबर के फॉर्म में है। देखिए थोड़ा सा अब क्या है कि यहाँ पर एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है आपका, तो आपको उस पैसेज को पढ़ने के बाद आपको इस बात का एनालाइज, एनालाइज हो जाना चाहिए कि उसमें किस तरह का जो बोर्ड है आपसे डिमांड कर रही है, आपका उस पर होल्ड कितना, आप कितना अच्छा से स्कीमिंग कर पाए हैं उस पैसेज को। इसी में एक क्वेश्चन ये भी है जो कि जो, जो देख नहीं सकते हैं तो वो तो ग्राफ को देख नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे, तो उनके लिए दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। इस तरह से आपका दोनों पैसेज ख़त्म होता है। देखिए वन वर्ड भी यूज़ करने के लिए आया हुआ है, पैराग्राफ टू के हिसाब से क्वेश्चन दिया हुआ है, उसमें बोला जाता है कि इसमें one word similar in meaning बताइए एक शब्द में, इतना बड़ा पैसेज के लिए क्या करेंगे, जो अंडरलाइन में है यहाँ पे। इस तरह से हमारा दसों क्वेश्चन कंप्लीट होता है दोस्त। अब सेक्शन बी जो है ग्रामर का सेक्शन है। यहाँ पर आप देखेंगे क्या, जो आपका जो फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में है, एक नंबर का क्वेश्चन है दोस्त। एनी टेन, दस, कोई दस बनाना है आपको, और जो है एक एक नंबर के फॉर्म में है सारा क्वेश्चन है। जैसे अब इस तरह का सेंटेंस देखेंगे आप, इस तरह का सेंटेंस देखेंगे, the climate control comment by an activity sorry activist blank space on social media yesterday. इसमें क्या भरना चाहिए आपको देख के समझ में आ जाना चाहिए। यस्टरडे है, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर पास्ट टेंस भरा जाएगा। पास्ट टेंस इसमें कौन है वो देख लीजिए, will be या तो फ्यूचर टेंस है, is blown आपका पैसिव वॉइस है, ब्लू अप एक पास्ट टेंस है, ब्लो अप प्रेजेंट टेंस है। सिंपल, ऑप्शन बी सही होगा यहाँ पे। आपको ध्यान देना है दोस्त। यहाँ पर देखिए डायलॉग टाइप का क्वेश्चन है। इस बार के एग्ज़ाम में जो sample paper है, ऐसा लगता है कि डायलॉग बेस्ड क्वेश्चन सबसे अधिक होने वाले हैं दोस्त। पूरे आप क्वेश्चन पेपर में देखेंगे सबसे अधिक आपका डायलॉग बेस्ड क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर भी डायलॉग बेस्ड क्वेश्चन है, आगे हम लोग पढ़ेंगे, चूँकि हर चैप्टर को कंसीडर करना है अपने को।
यहाँ पर आप देख रहे हैं क्वेश्चन सब फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में है, ग्रामर का सेक्शन है आपका। इस बार दोस्त क्या है ना कि जैसे पिछले एग्ज़ाम्स में एडी ये एडिटिंग आता था, एरर आता था, आपको उसमें से चुन के बताना होता था, ओमिशन आता था कि कहाँ गलती हुई है, गलती को लिखिए और उसके जगह पे सही शब्द को लिखिए, या फिर शब्द के आगे पीछे जो गलत शब्द है उसके आगे पीछे का शब्द लिखिए, ठीक है। तो इस तरह का आता था। लेकिन इस बार क्या है कि थोड़ा बदला हुआ फॉर्म है, इसमें डायरेक्ट फील करना है दोस्त। देखिए यहाँ पर जैसे एक लेटर लिखते हैं तो लेटर में यहाँ पर क्या भराएगा, ठीक है, यहाँ सामने आपका देख रहे होंगे ब्रैकेट में जो वर्ड है उसके लिए क्या यूज़ करेंगे। This is to respectfully submit that I blank space approve for organising a tree plantation drive to be undertaken by the club. क्या होना चाहिए यहाँ पे, सिंपल आप देखिए, this is to respectfully submit that I, यहाँ पर क्या होना चाहिए, I am seeking. लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, सीक के साथ सीकिंग भी फोर नहीं लगता है दोस्त। I am seeking बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन सीक के साथ सीकिंग नहीं यूज़ करते हैं। तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे यहाँ पर, डायरेक्टली सीक लगाएंगे, I seek the approval for organising a tree plantation, ठीक है। ऐसे करके हम लोग देखिए यहाँ पर आपका क्या है, आपका डायलॉग टाइप का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो सेवन आपको दिख रहा है। आपको हर क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर करेक्शन और एरर दिखाया हुआ है, हम लोग अभी जिसकी बात कर रहे थे एडिटिंग का। यहाँ पर क्वेश्चन कुछ इस तरह का इस बार आया हुआ है दोस्त। देखिए यहाँ पर भी डायलॉग टाइप में क्वेश्चन है, क्या होना चाहिए, नरेशन टाइप का क्वेश्चन है, नरेशन टाइप का सेंटेंस है, डायलॉग्स में दिए हुए हैं और आपको बताना है कि यहाँ पर क्या फील होगा। यहाँ पर आप देखिए इसमें भी आपका कॉमन एरर टाइप का क्वेश्चन है, होर्डिंग पे ये लिखा हुआ है, इसमें बताना है कि क्या होगा, इसमें गलती कहाँ पर है उसका सुधार के आपको लिखना है। क्रिएटिव राइटिंग जो सेक्शन बी है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें देखिए क्या लिखना है, एनी वन बनाना है, इसमें से कोई एक बनाना है आपका, ठीक है। इस तरह का एक मैसेज दिया हुआ है, ठीक है। इस मैसेज के हिसाब से आपको क्या लिखना है, लेटर टू एडिटर लिखना है। एडिटर के पास 120 वर्ड्स में एक लेटर लिखना है, ठीक है। या फिर आप ऐसे इसका लिख सकते हैं, इसका और करके भी क्वेश्चन है। फिर यहाँ पर भी एनी वन लिखना है, पाँच नंबर का क्वेश्चन होगा दोस्त, ये भी पाँच नंबर का। इसमें एक पैसेज टाइप का लिखना है। इसमें क्या है, आपका कुछ दिया हुआ है, strength, weakness, opportunity and threat. दोस्त ये तो हम लोग को अपने मैनेजमेंट में सीखना होता था, हम लोग को मार्केटिंग में सिखाया जाता था। स्वोट एनालिसिस को बोलते हैं, S W O T, SWOT analysis. ये हम लोग का मैनेजमेंट का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। हम लोग हर चीज़ के लिए करते हैं, आपका हो सकता है, हमारा हो सकता है, सबका हो सकता है। तो उसके बेस्ड आपको एक पैराग्राफ लिखना है हंड्रेड टू वन हंड्रेड वर्ड्स में।
जैसे यहाँ पर देखेंगे आपको क्या है कि आपका एक एजुकेशनल प्रैक्टिस है, यहाँ पर क्वेश्चन है, इसमें एक पैराग्राफ लिखना है हंड्रेड से हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड्स में कि जो बात लिखी गई है उसके लिए आपको अपना एक आर्ग्यूमेंट देना है दोस्त। आर्ग्यूमेंट में कैसा होता है, आप फेवर में भी दे सकते हैं, अगेंस्ट में भी दे सकते हैं, आपको जैसा मर्जी वैसा कर सकते हैं, लेकिन जो भी आप बात लिखेंगे उसके लिए स्ट्रॉन्ग पॉइंट आपको देना पड़ेगा। ये आपका लिटरेचर सेक्शन है जो कि आपका बुक से होगा, ठीक है। अब देखिए ये चालीस नंबर का क्वेश्चन है दोस्त, ठीक है, चालीस नंबर का क्वेश्चन है। इस पर इसकी खास बात ध्यान देना, चालीस नंबर मतलब क्या हो गया, फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन इस बार आपके बुक से आने हैं और हर चैप्टर को आपको ढंग से पढ़ने हैं, इस बार याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस बहुत अंदर अंदर से डाला हुआ है। ये देखिए आपका टी गार्डन वाला जो क्वेश्चन है ग्लिम्स ऑफ इंडिया से, देखिए लिखा भी है ग्लिम्स ऑफ इंडिया से, ये आपका क्वेश्चन दिया हुआ है। सब जो क्वेश्चन है ये आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन है, कोई एक लिखना है, ठीक है। इसमें देखिए क्वेश्चन कैसे दिया हुआ है, जो पाँच नंबर क्वेश्चन कैसे दिया हुआ है। अब देखिए छोटा छोटा क्वेश्चन बना के दिया, वन लाइनर बना के दिया हुआ है, ठीक है। आप सारा क्वेश्चन देखेंगे सब वन लाइनर बना के आपको दिया हुआ है। ये लास्ट वाला जितना हु सेव द अर्थ ऐसा वाला जो लास्ट चैप्टर है, ओमेगा वाला जो चैप्टर है, उससे क्वेश्चन दिया है इसका ऑप्शन में। आप दोनों में से कोई एक बना सकते हैं। The book that save the earth याद होगा आपको। इसमें सारा क्वेश्चन जो है दोस्त वन वर्ड एक एक नंबर का बना के दिया हुआ है, यानी कि पूरा चैप्टर पढ़ना है। अगर ढंग से आप पढ़ते हैं तो इसमें आपको अस्सी में अस्सी लाने से कोई नहीं रोक सकता दोस्त। आप अस्सी नंबर गेन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे सारा क्वेश्चन वन लाइनर बना के रखा हुआ है। अगर आपको क्या करना है, चैप्टर को थोड़ा सा ढंग से पढ़ना है दोस्त, और आपका नंबर कंफर्म आ रहा है दोस्त, बहुत बढ़िया। देखिए हम लोग जो पोएम पढ़े हैं, पोएम का से भी के एक्सट्रैक्ट से भी क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है दोस्त। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, पोएम दिया हुआ है और उस पर बेस्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। आप यहाँ देख रहे हैं सब पोएम पे बेस्ट क्वेश्चन है। पोएम पढ़ेंगे, पाँच नंबर क्वेश्चन एग्जैक्टली उसी तरह से हमारा आ रहा है। यहाँ पर भी देखिए पोएम है और उस पर बेस्ट हमारा क्वेश्चन है। वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है दोस्त। यहाँ पर एनी फोर देना है, यानी कि ये तीन तीन नंबर का क्वेश्चन है चैप्टर से, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है, फर्स्ट फ्लाइट का क्वेश्चन है, फायर एंड आइस का क्वेश्चन है, मैडम राइट्स अ बस का क्वेश्चन है, द प्रपोजल का क्वेश्चन है। ये भी कोई दो लिखना है, ये भी तीन तीन नंबर का है दोस्त। ट्रिम्फ ऑफ सर्जरी का है, मिडनाइट विजिटर का है। देखिए लिखा हुआ भी है, क्वेश्चन जो आया हुआ है उसमें चैप्टर का नाम भी मेंशन्ड है। इसका मतलब आपको क्या करना है कि पूरा चैप्टर को ढंग से भी पढ़ना है आपको।
The making of a scientist. यहाँ देखिए मिजबिल वाला जो क्वेश्चन है, कोई एक देना है, छः नंबर क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन है दोस्त। पहले क्या होता था कि आठ नंबर और दस नंबर का क्वेश्चन आता था, कैरेक्टर को एक्सप्लेन करने के लिए भी आता था। इस बार आपको कैरेक्टर एक्सप्लेन टाइप का नहीं दिया हुआ है, इसमें डायलॉग्स लिखने वाला आया है कि आपको इसको डायलॉग्स में देखिए लिखा है, write this conversation as per your understanding of Mijbil the otter and a tiger in the zoo. जिसके हिसाब से आपका बैठ रहा है आप उसको बना के दिखाएंगे आपको। और इस क्वेश्चन को लिखना कैसे शुरू करना है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ भी है, you may begin like this. आप ऐसे शुरू करेंगे, टाइगर ऐसे बोलता है, मिजबिल ऐसे बोलता है, इस टाइप से। ऑप्शन में भी दिया हुआ है, कोई एक क्वेश्चन बनाना है इसमें भी, ठीक है दोस्त। Fiction writers prefer creating grey characters rather than black and white, analyse in detail. इसको डिटेल में बताना है आपको, हंड्रेड हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड्स में। छः नंबर का क्वेश्चन है दोस्त ये भी। इसका और का क्वेश्चन है, honour among thieves is considered a popular code, examine a question of trust. Question of trust से है क्वेश्चन है, इसको आपको बताना है कि जो बात लिखी गई है कि आप इससे कितना फेवरेबल कंडीशन में है, कितना फेवर आप करते हैं नहीं करते हैं, आप अपने विचारों को यहाँ पर लिखेंगे दोस्त। इस तरह से दोस्त हम लोग का ये पूरा सेक्शन कंप्लीट हो जाता है। इस तरह का क्वेश्चन है, आपको करना क्या है, हर चैप्टर को बढ़िया से पढ़िए, ढंग से पढ़िए। अभी आपके पास समय है, थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे, चैप्टर पे कमांड हो जाएगा, क्वेश्चंस को समझने का आप आंसर अच्छे से दे पाएंगे। इस वीडियो को दोस्त जितना हो सके अपने ग्रुप में शेयर कीजिए। जो लोग क्लास टेन में पढ़ते हो, बाकी लोगों को करें ना करें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अपने दोस्तों को, रिलेटिव्स में जो भी जो बच्चे क्लास टेन का एग्ज़ाम दे रहे हों उनको ज़रूर फॉरवर्ड कर दीजिए, ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें दोस्त। ठीक है दोस्त, thank you दोस्त। आगे आप हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ नए सेक्शन के साथ।